जय माता दी आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आज फिर से आपके सामने उपस्थित हुई हूँ अचूक टोट के लेकर जिनको करने के बाद आप अपने खोए हुए प्यार को वापिस पा लेते हैं लेकिन आज आपको टोट का बताने से पहले थोड़ा सा सतर करना चाहूंगी क्योंकि आज कल मार्केट में बहुत से ऐसे लोग आ गए हैं जो लोगों को उनके मार्क से भटकाने का कारे कर रहे हैं लोग अपने मार्क को ढूणने जाते हैं अपने मार्क दर्शक को ढूनने जाते हैं लेकिन वही मार्क दर्शक उनको उनके मार्क से भटका देता है यानि के मार्केट में ऐसे बहुत से लोग आज बैटे हैं जो लोगों से 1000 रुपे ठक लेते हैं लेकिन उसके बदले में उनको उनका कारे भी नहीं बनता हुआ देते हैं यानि के पैसे ले लेते हैं और कारे उनका बनता नहीं है और लोग निराश हो जाते हैं हताश हो जाते हैं क्योंकि एक तो पहले ही उनको अपने प्रेमी या प्रेमी का को पाना होता है या फिर कोई का पर उनकी जेब से पैसे चले जाते हैं तो उसका भी दुख उनके लिए डबल दुख बनकर उनके सामने आ जाता है अगर आपका भी सामना ऐसे लोगों से होता है तो आप ऐसे लोगों से बच कर रहें ऐसे बहुत से लोग आज कल मार्केट में आ गए हैं लेकिन यहां पर तो चलिए के लिए आपको ज़्यादा सामिग्रियों की अविश्यक्ता नहीं पड़ेगी, सामिग्रियां बहुत आसान और सरल है जो घर में उपलाप्त हो जाती है आपको करना होगा आपको मैं बता देती हूँ ये प्रचंड वश्यकरन का टोटका है जिसको करने के बाद जरूर आपको फायदा होगा ध्यान से सुनिएगा और ध्यान से कीजिएगा आपको जरुरत होगी तीन नीम्भों की यानि के आपको तीन नीम्भों लेने हैं उसके साथ ही आपको जरुरत होगी एक पीले रंके वस्त्र की साथ ही आपको अविशक्ता होगी सिंदूर की और मिश्री की जो कि आपको बहुत असानी से मिल जाएगी इन चीजों के माध्यम से आपको ये वश्यकरन करना है आपको करना क्या है मार कर लेना है और जो नीमू है उन में से एक नीमू पर लिखना है अपने प्रेमी या प्रेमी का का नाम जिसको आप पाना चाहते हैं उसका नाम अगर आप पुरुश है और किसी हिस्तरी को वश में करना चाहते हैं और जिसे आप वश में करना चाहते हैं उनका नाम है सुनीता, तो आपको यहां लिखना होगा सुनीता, सुनीता लिख दिया आपने, दूसरे नीम्भू पर आपको लिखना होगा 786, 786 लिख दिया आपने, तीसरे नीम्भू पर आपको लिखना होगा खुद अपना नाम, रवी, जैसी कि आपका नाम रवी है, तो आपने रवी लिख दिया, अब इन तिनों नीम़ों को आपको रखना है इस पीले रंके कपड़े के अंदर, इस कपड़े के अंदर इन नीम़ों के साद आपको रखनी है थोड़ी सी मिश्री और थोड़ा सा सिंदूर और इसकी पोटली बना लेटी है, लेकिन एक चीज़ का बांध कर अपने सामने रख लेना है अपने सामने रखने के बाद आपको पूरी श्रद्धा से पूरे ध्यान पूरवक उस व्यक्ति का नाम लेना है जिसको आप अपने वश में करना चाहते हैं उस व्यक्ति का नाम लीजेगा आप तीन बार उस व्यक्ति का नाम लेना है और जो टोटका है प्रचंड टोटका है ये जरूर काम आएगा आप इस टोटके को कीजिएगा और अपने प्यार को अपने वश में कर लेजिएगा और जानकारिया लेने के लिए या फिर गुरु माता जी से बात करने के लिए जो नंबर आपको दिखाया जा रहा है इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं गुरु माता जी से बात कर सकते हैं जया माता दी